Hello and welcome back learners, वापस से हम आ गए हैं यूनिट 9 बायोडाइवर्सिटी की तरफ और इस यूनिट 9 में हम कवर कर रहे थे organism of health and agriculture importance. तो अब हमने कौन कौन से ऑर्गेनिज्म देख लिए हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि पैरासाइट हैं, किसके लिए? ह्यूमन के लिए और प्लांट के लिए। अब ह्यूमन के लिए जो थे वो ह्यूमन में डिजीज कॉज करते थे और जो प्लांट के लिए थे वो क्रॉप प्लांट्स में डिजीजेस कॉज करते थे। अब अपन आगे देखने वाले हैं कि organism of health and agriculture importance में नया क्या है। तो नया है डोमेस्टिक एनिमल्स। तो हमारे वहाँ जो ये यूनिट 9 है उनमें डोमेस्टिक एनिमल्स के बारे में पूछा जाता है। जनरली पूछा जाता है कौन वेराइटीज़ के बारे में कि किस एनिमल की कौन सी वेराइटी है, कैसी वेराइटी है। तो हम इसी सीरीज में एक एक करके डोमेस्टिक एनिमल्स की वेराइटीज़ के बारे में देखेंगे। अगर डोमेस्टिक एनिमल्स की बात करें तो ये डोमेस्टिक एनिमल्स क्या होते हैं? ये वो एनिमल्स होते हैं जो इकोनॉमिकली हमारे लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं या फिर इन्हें हम अपने घरों में अपने आसपास रखते हैं क्योंकि उनका अलग सा इम्पोर्टेंस होता है। जैसे हम डॉग को अपने घरों में अपने पास रखते हैं तो डॉग क्या हुआ, एक तरह से डोमेस्टिक एनिमल हुआ। या फिर बहुत सारे लोग मुर्गी पालते हैं, मुर्गा पालते हैं, वो क्यों? क्योंकि इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस है उनका फॉर एग और फॉर मीट। ऐसे ही गोट हो गया, मीट के लिए इम्पोर्टेंस है, उसका मिल्क के लिए भी इम्पोर्टेंस है। ऐसे ही बहुत सारे कैटल्स हैं जैसे गाय है, भैंसे हैं, इन सब के अपने अपने इम्पोर्टेंस है for milk and whatever. And इसी की तरह ऐसे ही ऊंट आ गया, हिरन आ गए, ये सारे जो हैं ये domestic animals, importance of animals हो गए। हिरन छोड़ दो, हिरन तो वाइल्ड एनिमल है, ओके सॉरी। अब हम एक एक करके बात करते हैं कैटल, जो कि कैटल हम यहाँ पे किसको कह रहे हैं? इंडियन काउ। कैटल की कैटेगरी में आता है इंडियन काउ। इंडियन काउ के बारे में बात करें तो इसका नाम होता है, साइंटिफिक नेम जो होता है वो होता है बॉस इंडिकस। ओके, इंडिया का बॉस है इंडियन काउ, बॉस इंडिकस। तो बॉस इंडिकस की जो कॉमन ब्रीड्स हैं इंडिया में वो है गीर, रेड सिंधी एंड साहिवाल। तो गीर, रेड सिंधी एंड साहिवाल ये सारे A2 milk producing cow breeds हैं। कौन से काउ ब्रीड्स हैं? A2 milk producing cow breeds हैं। और ये इनमें क्या आता है? साहिवाल, गीर, रेड सिंधी एंड कंकरेज। तो ये आपको याद रहेगा, गीर, रेड सिंधी एंड साहिवाल जो है वो इंडियन ब्रीड्स हैं कैटल के लिए। ऐसे ही अगर हम बफेलो की बात करें बिफेलो जिनको हम भैंस बोलते हैं हिंदी में, तो ये भैंस जो है इसका साइंटिफिक नाम होता है बुबलस बुबेलिस। कितना इजी है, बुबेलस बुबेलिस, याद हो जाएगा। तो बुबेलस बुबेलिस के जो कॉमन ब्रीड्स हैं वो हैं मुर्रा, सूती एंड जाफराबादी। जो मोस्ट कॉमन ब्रीड्स हैं वो मुर्रा, सूती एंड जाफराबादी हैं। इन तीन भैंसों के अलावा कुछ और हैं जैसे नागपुरी है, मेहसाना है, भदावरी है। तो जाफराबादी, मुर्रा ये रहा, सुरती ये रहा, जाफराबादी ये रहा। इसके अलावा क्या है, नागपुरी है, मेहसाना है और भदावरी है। अब इसके बाद बारी आ गई गोट की। गोट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। गोट का नाम है कैपरा एस्केग्रस हिरकस और इसके कॉमन ब्रीड्स हैं जमुनापारी, बीतल, सिरोही, कालाहारी एंड वेरता। तो क्या क्या है? जमुनापुरी, बीतल, सिरोही, कालाहारी, वेरता। इसके अलावा ब्लैक बंगाल जो है वो भी हमारा अपना ब्रीड है, जमुनापारी अपना ब्रीड है, कालाहारी अपना ब्रीड है, वेरता ये भी इंडियन ब्रीड है। तो ये सारे जो हो गए गोट के इंडियन ब्रीड्स हो गए। इसके बाद बारी आती है शिप की। शिप में ओविस एराइज, शिप जो है ओविस एराइज इसका साइंटिफिक नेम है और इसके कॉमन ब्रीड्स जो इंडिया में मिलते हैं वो है डेकनी, नेलोर और गैरोल। डेकनी, नेलोर और गैलोर। इसके अलावा मारवाड़ी शिप, कोयम्बटूर शिप, गड्डी शिप और मंद्या शिप भी हैं। तो आपको याद रखना है, डेक्कन से नाम याद हो जाएगा डेकनी शिप, मंद्या शिप, नेल्लोर से याद हो जाएगा नेल्लोर शिप, मारवाड़ी शिप बहुत इजी है याद करना, कोयम्बटूर शिप और गड्डी शिप। ये सारे हो गए आपके शिप की स्पीशीज। तो इसके बाद बारी आती है पिग्स की। पिग्स का भी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस है for meat and for oil. Okay, तो कॉमन ब्रीड्स जो इनके हैं वो है large white Hampshire, large white है और हैम्पशायर है, ड्यूरॉक है। इसके अलावा कुछ और कॉमन ब्रीड्स हैं जो वेस्ट बंगाल या नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं या अंडमान निकोबार में मिलते हैं। तो एक एक करके देखते हैं। पिग्स की जो घुंघरू वेराइटी है, पिग्स की जो घुंघरू वेराइटी है वो वेस्ट बंगाल में मिलती है। नियांग मेघा है वो मेघालय में मिलती है। अगोंदा गोवा है वो क्या मिलता है, वो गोवा में मिलता है। गोवा से याद रख लेना गोवा। तेंगी वू ये नागालैंड में मिलता है। निकोबारी जो है वो कहाँ मिलेगा, अंडमान निकोबार, कॉमन है नेम याद करने के लिए। डूम जो है असम से है, जोवा जो है वो मिजोरम से है और जो घुर्रा है वो उत्तर प्रदेश से है। तो इस तरह से पिग की कॉमन वेराइटीज जो है, वेस्ट बंगाल में घुंघरू कॉमन है, अगोंडा गोवा गोवा में है, अंडमान एंड निकोबार में निकोबारी है, घुर्रा जो है वो उत्तर प्रदेश में कॉमन है। तो ये पिग्स की वैरायटी हो गई। अब बात करते हैं हम कैमल्स की। कैमल्स जो हैं राजस्थान में बहुत कॉमन मिलते हैं। आपको मालूम है कि डेजर्ट में ये एक तरह से ट्रांसपोर्टेशन का जरिया होते हैं। तो कॉमन ब्रीड जो है ये इसमें आते हैं बीकानेरी, जैसलमेर और कच्छी। तो ये तीनों जो है वो डेजर्ट के ही नाम है, बीकानेर हो या जैसलमेर हो या कच्छ हो। तो तीन मोस्ट कॉमन वैरायटी ऐसे ही आपको याद हो जाएगा। इसके अलावा जो वैरायटीज हैं उसमें बीकानेर, मेवाड़ी, मारवाड़ी, जलोरी, मेवाती, जैसलमेरी, कच्छी और मालविया और खराई है। तो ये सारे भी जगहों के नाम है। अगर चाहे बीकानेर हो, मेवाड़ी हो, मारवाड़ी हो, जैसलमेर है, मेवात है, तो ये सारे क्या जगहों के नाम हैं जिनके नाम पे उनके स्पेशल कैमल्स को नाम दिया गया है। तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। पीडीएफ तो मिल ही जाएगा, पीडीएफ में आप एक बार देख के याद कर लेना। मेरा काम है यहाँ पे नैरेट करना। तो अगर हॉर्स की बात करें, हॉर्स भी कॉमन है। हम बहुत सारे शादियों में देखते हैं घोड़े चल रहे होते हैं, घोड़ियाँ लेके जाती हैं दूल्हों को। तो वैसे ही यहाँ पे क्या हॉर्स का हमें यूटिलिटी दिखता है। वो हॉर्स जो है वो ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी यूज होते हैं, प्लस ये हॉर्स जो होता है हॉर्स रेस होता है, गेम्स होते हैं, वहाँ पे इन हॉर्सेस का यूज होता है, इसीलिए इनकी इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस है। तो इनके कॉमन ब्रीड्स क्या हैं? मारवाड़ी, काठियावाड़ी और मणिपुरी। जो इंडिया में मोस्ट कॉमन ब्रीड्स हैं वो हैं मारवाड़ी, काठियावाड़ी और मणिपुरी। इसके अलावा जांस्कारी, कथियावाड़ी, मारवाड़ी, काठियावाड़ी, मणिपुरी के बारे में हमने बात कर ली थी। इन तीनों के अलावा जो है वो है जांस्कारी, भूटिया और स्पीति। जांस्कारी, भूटिया और स्पीति तीन और स्पीसीज हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट मारवाड़ी, काठियावाड़ी और मणिपुरी है। तो ये आपका हो जाएगा हॉर्सेस के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें पोल्ट्री की और डॉग्स की और कैट्स की। पोल्ट्री हमें मालूम ही मालूम है। पोल्ट्री में हमें चिकन मीट्स के लिए पोल्ट्री होती है, प्लस होता है एग्स के लिए। तो वहाँ पे चिकन जिसको हम गैलस गैलस डोमेस्टिकस बोलते हैं, डक जो एनस फ्लॉतिर राइनिकोस डोमेस्टिकस होता है, और टर्की, टर्की भी एक वैरायटी होती है चिकन की, तो इसको मिलागेरिस गैलो पावो बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज में। तो ये तीन चीज़ें जो हैं वो पोल्ट्री की हैं और यही साइंटिफिक स्पीसीज जो हैं वो मोस्ट कॉमन है इंडिया में। इसके अलावा डॉग की बहुत सारे ब्रीड्स हैं जो कि रखे जाते हैं एज अ पेट या गार्ड डॉग की तरह से। अब नाम तो आपने बहुत कॉमन सुना होगा, पग है, सिज्जू है और लैब्राडोर है और क्या है वोडाफोन वाला कुत्ता जिसको पग बोलते हैं, और लैब्राडोर है, जर्मन शेफर्ड है, बहुत सारे ब्रीड्स होते हैं। हमारे इंडियन ब्रीड जो सड़क पे मिलते हैं वो हो गया। तो डॉग ये है यहाँ पे कॉमन है, बहुत सारे ब्रीड्स हैं, सारे लिस्ट नहीं किए जा सकते। कैट है, पैलेस कैटस, ये कैट भी आजकल क्या शौक एक ट्रेंड बन गया है बिल्लियाँ पालने का, तो कैट भी हमारा एक तरह से डोमेस्टिक एनिमल्स में आता है। तो ये आज यहाँ पे डोमेस्टिक एनिमल्स की लिस्ट जो है वो फिनिश हो जाएगी। इसके बाद हम डोमेस्टिक प्लांट्स के बारे में बात करेंगे, जहाँ पे हम देखेंगे कि इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट रीजन में कौन से क्रॉप प्लांट सबसे ज़्यादा उगाए जाते हैं, किस चीज़ की खेती होती है, कौन सी वैरायटी उगाई जाती है, चावल की कौन सी वैरायटी इंडिया के कौन से रीजन में होती है, या गेहूं की कौन सी वैरायटी इंडिया के कौन से रीजन में होती है, कहाँ एप्पल होता है, कहाँ पीच होते हैं, कहाँ प्लम्स होते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.
Knowledge का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination. मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, 1-to-1 doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए code VED20 for getting the 20% discount. Vedemy, educating you.
Vedemy, educating India.